मिथुन रासिबारो, दो नच्छत्रे, तीन गरह, एक संकेत आज मंगलवार का दिन 20 सक्तमबर, आसिन माकिस पच की दस्मीति थी पुनवर्सु नच्छत्रे, रात्री नौ बच कर साथ मिनट तक पुनवर्सु नच्छत्र का स्वामी विरहस्पती बुद्ध के साथ पुनवर्सु नच्छत्रे और पुसनच्छत्र का मिलन होगा, आपकी कुनली में विरहस्पती सनी, बुद्ध का परभाव, राभु की चाया, सुक्रे और मंगल की द्रिष्टी होगी आज मित्रुन रासी वारुक के भग्योदे का समय आ गया है, क्योंकि आपकी कुनली में इस समय कर्मस्थान में विरहस्पती का गोचर है, आपकी कुनली के लावस्थान में राभु बैठा है, आपकी कुनली के द्वादस भाव में मंगल का गोचर है, और आपकी कुनली के लगन में चंद्रमा का उदैव हुआ है चंद्रमा दो बचकर 24 मिनट के बाद आपकी कुंडली के धन अस्थान में गोचर करेगा वहीं पंचम्भाव में केतु का गोचर अश्टम्भाव में सनी का गोचर आपकी कुंडली के प्राक्रम अस्थान में सुक्र का गोचर और सु सुख अस्थान में सुर्ज बुद्ध की युक्ति मितुन रासी बारो आज पुनवर्सू नच्छत्र का बिरहस्पति अध्भुच्छमता बिलच्छन परतिभा आपके जीवन में साहस मजबुत इच्छा सकती सुक सम्रिद्धी सौभग्य और मन के विश्वास को बरहाने व जीवन में लाब तरक्की सौभग्य का योग है अपने मेहनत हिम्मत से अपार धन और सोहरत आप हासिल करेंगे क्योंकि आज आपकी कुंडली में जो सनी है वो राहू और सुक्र से परभावित है वहीं विरस्पति के ऊपर सुर्ज की द्रिष्टी है जीवन में बड़ी पलता बड़ी काम्याबी और खुसखबरी आपके कार्च की गती तेज होगी धन कमाने का साधन मिलेगा आपकी जीवन में आपका सामर्थ है समरिद्धी और सुख देगा आपका सोया हुआ नसीब भी जागेगा बेहतर समय है सुभ समचार और भग्य का साथ है आज आपकी लोगप्रेता बढ़ेगी आपके कार्चेतर में उनती तरक्टी होगा आपकी जीवन में खुसाली बढ़ेगी और भग्य आपको बुलंदी पर पहुँचाएगा आज आप तेजस्वी महत्व कांची होंगे जीवन में सुख संपत्ती अरजित करेंगे भग्य आपको भग्य देगा तरक्टी के लिए समय सुब है आपके इरादे बुलंद है मन में उत्सा है मन का विश्वास परिश्रम का फल आज का दिन आपके लिए बेहतर लाब के आउसर लेकर आया है पुनवर्सुन अच्छत्र का बिरहस्पती मिथुन रासी के जीवन में बड़ा सु करता है बिरहस्पती कर्म करने का साहस देता है आपके लिए सफलता काम्याबी का योग बनाता है वहीं दूसरी तरह बिरहस्पती आपके लिए बड़ा सुब इसलिए भी होता है कि बिरहस्पती के प्रभाव से ही धन संपत्ती आपके जीवन में बढ़ती है और सनी जो अग्यास्थान का स्वामी है आज आपकी कुंडली के अस्टम्भाव में गोचर कर रहा है जिसके उपर लाबस्थान में बैठा राभू और आपकी कुंडली के प्राक्रमस्थान में बैठा सुक्रे अपने प्रभाव से प्रभावित कर रहा है आज आपकी सारी इच्छा मनो कामना पूरी होगी, जीवन में नय-नय सम्मंध बनेंगे आपके जीवन में एक नई सुर्वात होगी नई सम्हाबना, आपके जीवन में आपको तरकी देगा मन का विश्वास जीवन में आगे बढ़ाएगा, आज आपकी इच्छा प्रवल होगी आज आपका सोया हुआ नसीब भी बदलेगा आपके जीवन में बड़ी सफलता काम्याबी खुसखबरी का योग बनेगा मितुन रासी बारो बिरस्पती सनी बुद्ध का परभाव है यानि बड़ी उपलब्दी बड़ी तरक्की जीवन में सौभग्य समरिद्धी का योग आज ना आपके जीवन में किसी परकार की रुकावट है ना तो किसी परकार का बाधा है क्योंकि पुनवर्सू नचत्र का बिरस्पती आपको भग्य साली बनाता है अपने पॉजिटिव सोच के साथ आप जीवन में आगे बढ़ते हैं जीवन में सुख प्राप्त करते हैं भग्य आपको तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ता है जीवन सुखी होता है और जीवन में सुख बढ़ता है वहीं पु आपकी जीवन में खुसी देता है सुख देता है तो आज का दिन तरक्की के लिए सम्रिद्धी के लिए स्वभग्य के लिए बड़ा सांदार है आज ब्रहम मुरत चार बच कर चांथिस मिनट से पांच बच कर एकीस मिनट पुर्वन सुर छत्र में बिरस्पती के परभाव से भग्य का सितारा चमकेगा भग्य में सुख है जीवन में तरक्की का योग है आपकी जीवन में खुसी और सौभग्य की प्राप्ती होगी वही अभिजीत मुरत एक ग्यारा बच कर पचांथ मिनट से बारा बच कर उन्चालिस मिनट का समय सुक्र की द्रिष्टी यानि बेहतर उपलब्धी लेकर आएगा विजय मुरत दो बच कर 16 मिनट से तीन बच कर 5 मिनट का समय आपके लिए बेहद ही सुभ होगा जिसमें सांदार सफलता बड़ी काम्याबी धन संपत्ती का सुख है आप प्राप्त कर पाएंगे वहीं अमरित काल 6 बच कर 24 मिनट से 8 बच कर 13 मिनट का समय परिवार की खुशी और परिवार में सुख है जीवन में संतुष्टी आपकी जीवन में तरकी का योग बनेगा आज का राभुकाल 3 बच कर 17 मिनट से 4 बच कर 49 मिनट राभुकाल के दौरान किसी भी सुभकाम का सिरी गनेश ना करे उत्तर दिशा की तरप स दिन की सुरुवात ना करे आपके लिए लग्की कलर यलो होगा लग्की नमबर फोर होगा मितुन रासी बार्व के लिए आज विरस्पती सनी पुद्ध का परभाव पुनवर्सुन चत्रे और पुशन चत्रे में भग्य का सितारा बुलंध है मंगलवार का दिन है हनमान ज से करें आपके जीवन में बड़ी सफलता स्वभाग्य और समरिद्धी का योग है हनमान जी के आसिरवास से भग्य आपका बदलेगा हनमान जी के आसिरवास से धन संपत्ती का सुख प्राप्त करेंगे और हनमान जी के आसिरवास से बड़ी सफलता काम्याबी की प्राप्त जिहोगी